Hello students, I am Gurvinder Kaur, senior faculty Abhimanu IAS. A very warm welcome all of you in this session. और आज हम यहाँ पे Punjab Civil Services एग्जामिनेशन के बारे में बात करेंगे और एक बहुत ही इंटरेस्टिंग टॉपिक है Role of Social media, उसके बारे में हम यहाँ पे बात करेंगे। Because you know, uh, जैसे रोटी कपड़ा मकान है ना, वो हमारी एक बेसिक नेसेसिटीज़ है हमारी लाइफ में। अब ट्वेंटी फर्स्ट सेंचुरी के अंदर you know social media भी उसी तरीके से एक बेसिक नेसेसिटी बन गया है हर एक पर्सन की, राइट। तो उसी के रोल के बारे में हम यहाँ पे देखेंगे कि जब एक स्टूडेंट या जो एक एस्पिरेंट है जब वो प्रिपरेशन करता है, राइट, तब उसकी you know, उसकी प्रिपरेशन के टाइम पे या during that preparation social media किस तरीके से रोल प्ले करता है नेगेटिव सेंस में या फिर पॉजिटिव सेंस में, उन दोनों चीज़ों को हम मैं यहाँ पे एड्रेस करूँगी, राइट। तो उसी पे बात करते हैं हम यहाँ पे। First of all student, as you already know कि नोटिफिकेशन जो है वो Punjab Civil Services के लिए वो कभी भी आउट हो सकती है, राइट। Because last time जब एग्ज़ाम ट्वेंटी ट्वेंटी फर्स्ट में हुआ और उसके बाद अभी जो है स्टिल नोटिफिकेशन आउट नहीं हुई है। बट हाँ, एग्ज़ाम अब गवर्नमेंट ने ये ज़रूर क्लियर कर दिया है कि हाँ जी जो एग्ज़ाम है वो आपका ट्वेंटी ट्वेंटी फोर में डेफिनेटली कंडक्ट हो रहा है, राइट। सो उसी को you know यहाँ पे you know focus उसी पे उसी पे फोकस करते हुए बहुत सारी चीज़ें हैं स्टूडेंट जिस पे बात होनी चाहिए, राइट। You know एक एक पॉजिटिव सेंस के अंदर you know वो हर एक प्रॉब्लम को एड्रेस करना चाहिए जो एक स्टूडेंट डेली लाइफ में you know face करता है जब भी वो अपनी प्रिपरेशन को स्टार्ट करता है या उस इनिशियल फेज़ में या फिर you know mid में, कहीं पे भी हो वो किसी भी स्टेज में प्रिपरेशन की, ठीक है। तो प्रॉब्लम्स और हर्डल्स तो हर रोज़ वो फेस करता ही है, ठीक है। और जब हम उस पर बात करते हैं, राइट, जब एक टीचर उस पर बात करता है और उसको एड्रेस करता है तो कहीं ना कहीं स्टूडेंट को हेल्प होती है, राइट, कि हाँ जी ये मेरे लिए सही चीज़ है या अच्छी आ, आ, मतलब गलत चीज़ है, क्या है, ठीक है। तो उसी पे हम बात करते हैं यहाँ पे। वैसा ही एक टॉपिक है स्टूडेंट सोशल मीडिया, राइट, तो उसी पे हम यहाँ पे बात करेंगे स्टूडेंट सोशल मीडिया पे। सोशल मीडिया पे हम यहाँ पे बात करते हैं, ठीक है। सोशल मीडिया किस तरीके से रोल प्ले कर रहा है while preparing for civil services, ठीक है। सिविल सर्विसेज के बारे में हम यहाँ पे बात करते हैं, ठीक है, कि सिविल सर्विसेज में किस तरीके से सोशल मीडिया रोल प्ले करता है, ओके। तो देखते हैं students, see here students, social media in the sense कि जो आज के सोशल मीडिया है, अकाउंट है, खास करके यूट्यूब अगर मैं बात करूँ तो, ठीक है, और आपका फेसबुक हो गया, right, Instagram, right, Insta, और कौन सा, ट्विटर, राइट, ट्विटर हो गया आपका, ठीक है। तो ये चार पांच इंपॉर्टेंट प्लेटफॉर्म्स हैं सोशल मीडिया पे जिस पे you know person individuals जो हैं वो इंटरेक्ट करते हैं एक दूसरे के साथ, ठीक है। वैसे तो देखो पॉजिटिव या नेगेटिव का मुझे इतना मैं आपको you know clear cut ऐसे बाउंड्रीज नहीं बता सकती, बट हाँ प्रिपरेशन के टाइम पे स्टूडेंट को किस तरीके से ये डिस्ट्रैक्ट करता है या हेल्प करता है उस पर मैं आपको डेफिनेटली मैं आपको गाइड कर सकती हूँ, ठीक है। तो सबसे पहले स्टूडेंट्स हम यहाँ पे देखते हैं पॉजिटिव सेंस के अंदर कि जो सोशल मीडिया वो किस तरीके से पॉजिटिवली आपको हेल्प कर सकता है, ठीक है। First of all student, for example जैसे मैं बात करूँ फेसबुक की, इंस्टाग्राम की या फिर यूट्यूब की, फर्स्ट ऑफ ऑल तो ये होता है कि जब भी आप एग्ज़ाम की तैयारी करने वाले होते हो, है ना, तो कई बार ऐसा होता है कि आप जैसे कॉम्पिटिटिव एग्ज़ाम की तैयारी कर रहे हो और आप काफ़ी सारे एग्ज़ाम्स को टारगेट कर रहे हो, तो टाइम टू टाइम ये आपको इन्फॉर्मेशन देता रहता है उसके रिगार्डिंग, ठीक है। जैसे आपने मेरी भी वीडियोस देखी होंगी, age eligibility criteria, right, fees structure, right, form कैसे भरना है, एडमिट कार्ड कैसे आपको you know कहाँ से निकालना है, ऐसी वगैरह एक्स वाई जेड आप एन नंबर की इंफॉर्मेशन जो है वो कलेक्ट कर सकते हैं यूट्यूब से, फेसबुक से, इंस्टाग्राम से, राइट। तो पहला बात तो ये एक इंफॉर्मेशन का बहुत अच्छा सोर्स है, राइट। एक्चुअली में इसका जो मेन पर्पस था वो इंफॉर्मेशन प्रोवाइड करना ही है, ठीक है। इंफॉर्मेशन का एक बहुत अच्छा सोर्स है। दूसरा स्टूडेंट इवन आपको स्टडी में भी हेल्प करता है। फॉर एग्जांपल मान लो आपको कोई टॉपिक नहीं आता समझ में, राइट, कोई टॉपिक है पर्टिकुलर, कोई पॉलिटी का टॉपिक है, कोई साइंस एंड टेक्नोलॉजी का टॉपिक है, कोई हिस्ट्री का टॉपिक है, आपको समझ में नहीं आया तो आप सर्च करके देख सकते हैं और आप एक अच्छे से अच्छे टीचर से you know आप उस टॉपिक को समझ सकते हैं, ठीक है। तो टॉपिक समझने में ये बहुत अच्छे से आपको हेल्प करता है। जब हम मैं यहाँ पे सिर्फ और सिर्फ प्रिपरेशन के टाइम की बात करूँगी, उसके अलावा लाइफ में इसका क्या रोल है उस पर हम बात ही नहीं करेंगे, ठीक है। तो, तो कोई टॉपिक्स आपको समझ में नहीं आए तो आप सोशल मीडिया की हेल्प ले सकते हैं, राइट। सोशल मीडिया की बिल्कुल आप हेल्प ले सकते हैं। एक क्या होता है यहाँ पे अच्छे से अच्छे टीचर से आपको बहुत अच्छी अच्छी फैकल्टी मिल जाएंगी, ठीक है, एक्सपीरियंस्ड फैकल्टी, प्रोफेसर्स, राइट, जिनके पास बहुत अच्छा एक्सपीरियंस है, टॉपर्स हैं, राइट, उनकी आपको क्या मिलेगी यहाँ पे इंफॉर्मेशन मिल सकती है कि किस तरीके से you know उन्होंने कौन कौन सी you know books की हेल्प ली, राइट, कौन कौन सा क्या मीडियम चूज़ किया, क्यों किया, राइट। ये सब चीज़ों के बारे में आप इंफॉर्मेशन कलेक्ट कर सकते हैं कहाँ से, सोशल मीडिया से। तो सोशल मीडिया एक बहुत अच्छा प्लेटफॉर्म है स्टूडेंट एक इंफॉर्मेशन कलेक्ट करने का, ठीक है। अभी भी अगर आप देखो तो आप मेरे को किसके थ्रू सुन रहे हो, सोशल मीडिया के थ्रू ही सुन रहे हो, राइट। आपको पता चल रहा है कि हाँ जी abhimanu IAS में एक टीचर हैं, राइट, वो स्टूडेंट्स को गाइड करती हैं punjab pcs के लिए, ठीक है, इसीलिए आप देख भी रहे हो, ठीक है। और हो सकता है आप यहाँ पे कोई you know एक कोई अच्छी बात, कोई अच्छी पॉजिटिव चीज़ जो है वो आप अपने माइंड में you know अपने जहन में आप बिठा लो और उसको आप इम्प्लीमेंट कर लो अपनी लाइफ में, राइट, जिसकी वजह से एक पॉजिटिव you know आपकी लाइफ में एक इम्पैक्ट I. तो इससे अच्छी बात तो कोई और हो ही नहीं सकती, राइट। हो सकता है मैं आपकी कोई एक, एक प्रॉब्लम सॉर्ट आउट करने में मैं आपकी हेल्प कर दूं, राइट, तो ये भी एक बहुत अच्छी बात है, राइट। ओके, तो इस तरीके से आप पॉजिटिव सेंस में यूज़ कर सकते हैं स्टूडेंट सोशल मीडिया का, राइट। इन्फॉर्मेशन के पर्पज़ से बहुत इन्फॉर्मेशन है, आप जितनी चाहो इन्फॉर्मेशन ले सकते हैं, राइट। कोई टॉपिक में प्रॉब्लम है वहाँ से, कोई आपका, आप किसी कॉम्पिटिटिव एग्ज़ाम के लिए तैयारी कर रहे हो उसके बारे में आप पढ़ सकते हो, राइट। एज एलिजिबिलिटी क्राइटेरिया हो गया, या कैसे फॉर्म भरना है, कैसे डाउनलोड करना है, राइट। कोई भी इंफॉर्मेशन है एक्स वाई जेड, आप सबकी यहाँ से इंफॉर्मेशन कलेक्ट कर सकते हो। किसी एग्ज़ाम के बारे में नहीं पता, आप सर्च करो, आपको उस एग्ज़ाम की पूरी डिटेल मिल जाएंगी कि हाँ जी इसमें क्या आपकी क्राइटेरिया है, ग्रेजुएशन होनी चाहिए, नहीं होनी चाहिए, है ना, हर चीज़, राइट, आपको यहाँ से इंफॉर्मेशन मिल जाएगी। तो ये तो हो गया स्टूडेंट हमारा पॉजिटिव सेंस के अंदर इंफॉर्मेशन, ठीक है। अब हम यहाँ पे बात करते हैं स्टूडेंट नेगेटिव सेंस में, ठीक है। लाइफ में ना कुछ भी, कोई भी पहलू होते हैं उसके दो, दो पहलू होते हैं हमेशा, जैसे सिक्के के दो पहलू होते हैं आपके, ठीक है। वैसे ही आपकी लाइफ में हर चीज़ की you know दो पहलू होते हैं, उसको आप नेगेटिव सेंस में भी यूज़ कर सकते हो और उसको पॉजिटिव में भी, राइट। ये बिल्कुल वैसे ही है जैसे हमारे वेपन्स हैं, ठीक है। किसी वेपन को आप पॉजिटिवली भी यूज़ कर सकते हो, हो सकता है आप उस वेपन से किसी की जान बचा, बचा लो या अपनी जान बचा दो, बचा लो आप किसी टाइम पे, राइट। और हो सकता है आप उसको नेगेटिव सेंस में यूज़ करके आप लाखों इनोसेंट लोगों की, जैसे टेररिस्ट करते हैं वैसे आप उनकी जान ले लो, ठीक है। तो टेररिस्ट और आर्मी में यही फ़र्क है स्टूडेंट। आर्मी जो है वो डिफेंसिव है, राइट, वो अपने लोगों को प्रोटेक्ट करती है, और टेररिस्ट जो है वो इनोसेंट लोगों को मारते हैं, ठीक है। वैसे सेम आपकी नॉलेज है स्टूडेंट, फॉर एग्जांपल आपने केमिकल इंजीनियरिंग कर रखी है, ठीक है, तो हो सकता है आप केमिकल इंजीनियरिंग करके कोई ऐसे केमिकल्स बनाएं या you know आप ऐसी प्रोडक्ट्स इन्वेंट करें जो you know ऐसी ड्रग्स इन्वेंट करें कि you know आप एक you know एक सोसाइटी के सोसाइटी में एक बहुत एक पॉजिटिव अच्छा इम्पैक्ट दिखा सको, राइट, उनकी प्रॉब्लम्स को आप सॉर्ट आउट कर सको। और वहीं आप एक बॉम्ब भी बना सकते हैं लोगों को ब्लास्ट करने के लिए, ठीक है। तो बिल्कुल वैसा ही है सेंस स्टूडेंट्स सोशल मीडिया भी, इसका नेगेटिव सेंस में यूज़ आजकल ज़्यादा होने लग गया है, पहले पॉजिटिव था और अब नेगेटिव होने ज़्यादा लग गया।
जैसे अगर आप देखो तो आप देखोगे कि 2015 से पहले पहले अगर आप सोशल मीडिया की बात करो तो तब इतनी इन्फॉर्मेशन नहीं थी उस पर, है ना। मतलब अगर टीचर पढ़ा भी रहे थे या मतलब कोई इन्फॉर्मेशन दे भी रहा था तो वो बहुत लिमिटेड थी, ठीक है। अब प्रॉब्लम ये हो गई है सोशल मीडिया की, अब इतनी ज़्यादा इन्फॉर्मेशन उस पर पड़ी हुई है कि स्टूडेंट्स इतने कंफ्यूज हो गए हैं कि हाँ जी अब कौन सी देखें और कौन सी छोड़ें, स्टूडेंट को पता ही नहीं चल रहा। तो इसने ना सबसे पहले नेगेटिव अगर सेंस में कहूँ तो कन्फ्यूज़न बहुत क्रिएट कर दी है। कन्फ्यूज़न बहुत ज़्यादा हो चुकी है स्टूडेंट, कन्फ्यूज़न बहुत ज़्यादा है यहाँ पे, ठीक है। एक तो कन्फ्यूज़न बहुत क्रिएट होगी, दूसरा क्या है, मिस इन्फॉर्मेशन बहुत पड़ी हुई। मिस इन्फॉर्मेशन बहुत ज़्यादा होने की वजह से माइंड डाइवर्ट बहुत होता है। जैसे आप देखोगे सोशल मीडिया के ऊपर बहुत सारे टॉपर्स होंगे, बहुत सारे you know आपको ऐसे पर्सन्स मिल जाएंगे जो बहुत ही you know इस तरीके से बात करेंगे कि आपको लगेगा कि अरे ये तो मैं कर ही ले जाऊंगा, है ना, अगर इसने ऐसे ऐसे किया तो मैं भी कर ले जाऊंगी या मैं भी कर ले जाऊंगा, और आप लग जाते हो। और फिर क्या होता है, आपका टाइम वेस्ट हो जाता है, मनी भी वेस्ट हो जाती है, ठीक है, और वो काम आप नहीं कर पाते, ठीक है, क्योंकि एक्चुअल में आपने अपनी एक्चुअल में आप ये बात समझना भूल गए कि उनकी कंडीशन और आपकी कंडीशन में फ़र्क है। जो आपकी सिचुएशन है और उनकी सिचुएशन है उसमें फ़र्क है स्टूडेंट्स, ठीक है। बस यही बात है, वही बात है ना, जब आप रियलिटी में किसी पर्सन की सिचुएशन समझकर और उसको समझते हो, ठीक है, वो एक अलग चीज़ है। और वही आप सोशल मीडिया पे किसी पर्सन को देखते हो या you know जो वो बता रहा है, ठीक है, तो आप ऐसा लगता है आपको कि हाँ जी ये तो बिल्कुल सही कह रहा है और बहुत ही ईजी है, मैं कर ले जाऊंगा इसको देखकर। बट ऐसा नहीं होता है स्टूडेंट्स, क्योंकि आपकी सिचुएशन या आपकी कंडीशंस जो हो सकती हैं, हो सकता है आपकी मेंटल एबिलिटी जो है वो डिफरेंट हो उनसे, ठीक है। तो वहाँ पे मिस इन्फॉर्मेशन, कन्फ्यूज़न बहुत ज़्यादा क्रिएट होती है स्टूडेंट सोशल मीडिया की वजह से। रही बात इन्फॉर्मेशन की, तो अब स्टूडेंट्स क्या है, इन्फॉर्मेशन तो वो ले ही रहे हैं, उसके साथ साथ वो एक्स्ट्रा इन्फॉर्मेशन बहुत ज़्यादा ले रहे हैं, एक्स्ट्रा इररेलिवेंट बोल सकती हूँ मैं इसको, एक्स्ट्रा भी बोल सकती हूँ मैं आपको, इररेलिवेंट भी बोल सकती हूँ। इररेलिवेंट इन द सेंस कि आपके एग्जाम से उस इंफॉर्मेशन का कोई लेना देना नहीं, बट फिर भी आप उसको गेन कर रहे हो, है ना। रील्स में आप कुछ भी देख रहे हो, ठीक है। सोशल मीडिया आपको, आप पढ़ना कुछ, आपने खोला कोई किसी टॉपिक के लिए और था सोशल मीडिया, और आपने कुछ और ही पढ़ना शुरू कर दिया और आपको पता ही नहीं चला कि आपके दिन के चार घंटे पाँच घंटे कैसे चलेंगे, राइट। तो यहाँ पे एक्स्ट्रा इररेलिवेंट इंफॉर्मेशन बहुत ज़्यादा है, राइट। सेकेंड चीज़ क्या था जो मुझे फोर फोर्थ थिंग है, that is time wastage.
टाइम वेस्टेज। आप सब के सब, फॉर एग्जाम्पल मान लो आपने कोई टॉपिक तैयार करना, उसके लिए आपने यूट्यूब खोला, खोला तो आपने उस यूट्यूब चैनल जो था वो इन्फॉर्मेशन लेने के लिए था, उस टॉपिक को समझने के लिए था। टॉपिक आपने समझा आधा घंटा और सोशल मीडिया पे आपने टाइम लगा दिया दो घंटे। आपको पता ही नहीं चला कब आपने रील्स, राइट, कब टिकटॉक वीडियो, ये वो पता नहीं क्या क्या देख लिया आपने। और स्टूडेंट एक चीज़ और समझो यहाँ पे, आपको अपने माइंड को, साइकोलॉजी को समझना पड़ेगा स्टूडेंट। आपके माइंड को नहीं पता कि आप जो इन्फॉर्मेशन ले रहे हो वो आपके लिए सही है या गलत है। उसका काम है स्टूडेंट इन्फॉर्मेशन को गेन करना, ठीक है। आप जो अपनी आईज के सामने से गुजारोगे, जो अपनी आईज के सामने से आप पास करोगे, वो उसको गेन कर लेगा, राइट। और एक टाइम के बाद, एक टाइम के बाद आपका माइंड जो है वो क्या होना शुरू हो जाएगा, टायर्ड होना शुरू हो जाएगा, क्योंकि दिन भर जो उसकी कैपेसिटी है, है ना, वो एक टाइम पे आके सैचुरेट हो जाएगी, राइट। फिर आप सोचोगे कि यार आपने तो कितना ही पढ़ा, आपने तो बहुत कम पढ़ा, राइट, आपने तो पढ़ा ही नहीं, फिर आपको लास्ट में रियलाइज होगा, ठीक है। तो ये जो इतनी सारी इंफॉर्मेशन आप फालतू की जो गेन करते हो ना, ठीक है, उसको आपको बंद करना पड़ेगा, ठीक है। तो उसको बंद करना बहुत इंपॉर्टेंट है स्टूडेंट्स, राइट। सो हमने यहाँ पे नेगेटिव सेंस में भी बात की और पॉजिटिव सेंस में भी बात की, ठीक है। अब मैं यहाँ पे बात करूँगी स्टूडेंट की, स्टूडेंट लाइफ में आपको किस तरीके से जब आप प्रिपरेशन कर रहे हो उस टाइम पे आपको सोशल मीडिया का कैसे यूज़ करना है। तो स्टूडेंट या तो आप फिक्स कर लो, या तो आप लिख के रख लो, या आप अपने माइंड को ट्रेन कर लो, दो ही चीज़ें, ठीक है। या तो अपने अपने टेबल पे लिख कर रखो, राइट, या फिर आप अपने माइंड में इसको सेट कर लो। पहली बात, सोशल मीडिया का यूज़ करना है only and only to understand your topics. कोई टॉपिक आपको बिल्कुल समझ में नहीं आ रहा है, पहली बात तो आप हर एक टॉपिक को सोशल मीडिया से मत पढ़ो, मतलब it is just kind of you know stupidity, और मैं कहूँ कि स्पून फीडिंग, इससे आपकी मेंटल डेवलपमेंट नहीं होती है स्टूडेंट, राइट। ये बात आप अपने माइंड में अच्छे से बिठा लीजिए कि सोशल मीडिया का यूज़ तभी करो स्टूडेंट जब आपको वो टॉपिक बिल्कुल समझ में नहीं आ रहा। पहले आप ट्राई करो कि आप बुक में से पढ़ के उसको आप अच्छे से समझ लो। अगर समझ में आ जाता है वेल एंड गुड है, नहीं आता है तभी आप सोशल मीडिया का हेल्प लो। सेकेंड चीज़ स्टूडेंट, ट्राई करो कि स्टूडेंट आप एक जेन्युइन, आप एक एक्सपीरियंस्ड फैकल्टी के अंडर या एक टीचर की या एक गाइडेंस के अंडर आप पढ़ो, ना कि सोशल मीडिया की गाइडेंस के अंडर पढ़ो।
ये बात आप समझो स्टूडेंट, इस बात को आपको समझना बहुत इंपॉर्टेंट है कि आप जो है ना सोशल मीडिया को अपना गाइडेंस मत बनाओ, ठीक है, उनको अपना गार्जियन मत बनाओ, ठीक है। रियलिटी के अंदर आपकी कंडीशंस के हिसाब से, जो आपकी सिचुएशंस हैं, जिस हिसाब से आपकी मेंटल कैपेबिलिटी है, राइट, उस हिसाब से आप पढ़िए, ना कि सोशल मीडिया के हिसाब से पढ़िए, ठीक है। सोशल मीडिया में तो पीछे ट्यून चलती रहती है ना, चक दे चक दे, अब अब तो हम लक्ष्य कर जाए, वो गाने चलते हैं मोटिवेटेड, है ना। बट रियलिटी में आपके पीछे माइंड में ऐसे कोई गाने नहीं चलते हैं स्टूडेंट, बिलीव मी। तो स्टूडेंट सिर्फ और सिर्फ जो है ना वो इन्फॉर्मेशन लेने के लिए, जहाँ पे आपको कहीं से इन्फॉर्मेशन नहीं मिल रही है, तब स्टूडेंट आप एक you know social media का यूज़ कर सकते हैं। और एक बात और, मैं आपको दो ही बातें बताऊंगी यहाँ पे। दूसरी बात, जब भी आप स्टूडेंट पढ़ते हैं, आप अपना फ़ोन जो है ना उसको आप ऑफ करके कहीं दूर रख के आओ, ठीक है, क्योंकि पास में होगा ना, ठीक है, आप, मैं बिलीव करो आप उस पर टाइम वेस्ट करोगे, ठीक है। तो बेस्ट बेटर वे है कि आप उसको दूर रखो अपने आप से जब भी आप पढ़ रहे हो, ठीक है। जब आपने पढ़ लिया, सब कुछ पढ़ लिया, तब आपने, तब आप एक साइड लिख के रख लो कि हाँ जी ये टॉपिक मुझे समझना है। अगर बीच में कहीं पे समझना है, उस टॉपिक को जस्ट आप बस एक बार पढ़ के देख कर और उसको बंद करके फ़ोन को उसी टाइम अपने साइड में रख दो, ठीक है, और फिर से पढ़ना शुरू करो। टेस्ट लगा रहे हो उस टाइम पे आप बिल्कुल मत रखो अपने पास फ़ोन, सिर्फ अपना टेस्ट लगाओ, अटेम्प्ट करो, उसको हार्ड कॉपी से देखो, सामने एक अपने लैपटॉप रखो, कंप्यूटर रखो, ठीक है, और उस पर आप उसको चेक करके चलो जी, ठीक है। तो जितना हो सके आप उसको लिमिटेड वे में यूज़ कीजिए स्टूडेंट सोशल मीडिया को। बाकी स्टूडेंट आपका राइट, आपका अकाउंट है अगर इंस्टाग्राम पे, फेसबुक के अंदर, ठीक है, तो मेरी तो पर्सनल एडवाइस यही होगी कि आप उसको बंद ही कर दो जब तक आपकी प्रिपरेशन चल रही है, उसको डीएक्टिवेट करो, ठीक है, अपने फ़ोन में उसकी ऐप, ऐप डाउनलोड ही मत करो, ठीक है। मेरी प्रिपरेशन के टाइम पे मेरे को कुछ पता ही नहीं था कहाँ सोच, कहाँ मेरा अकाउंट, कौन सा मेरा अकाउंट है, कौन सा नहीं, ठीक है। जब टाइम आया तब मैंने उसको दोबारा से एक्टिवेट कर लिया, ठीक है, कुछ नहीं गया मेरा, ठीक है ना। मेरे कोई जो जेन्युइन फ्रेंड्स हैं वो तो आपके छूटेंगे नहीं, राइट, जो जेन्युइन होंगे नहीं वो आप दस साल बाद भी अगर सोशल मीडिया पे सर्च करोगे तब भी मिल जाएंगे आपको, ठीक है, जस्ट फॉर एंटरटेनमेंट पर्पस, ठीक है। तो रियलिटी में रहकर स्टूडेंट, प्रैक्टिकल रहकर आप अपनी प्रिपरेशन कीजिए। ऐसा ना हो कि सोशल मीडिया की वजह से स्टूडेंट आपका जो प्रिपरेशन है वो डिले होता जाए, ठीक है। जो एग्ज़ाम आपको एक साल में क्रैक कर देना चाहिए था उस पर आप दो तीन चार साल लगे पड़े हो, ठीक है। तो इसको आप अपना एनिमी नहीं, आप इसको अपना फ्रेंड बनाओ, ठीक है, और इसका एक पॉजिटिव सेंस में यूज़ करना है स्टूडेंट्स, ठीक है जी। Okay student, ठीक है जी, तो इसी के साथ मैं ये लेक्चर कर रही हूँ यहाँ पे ओवर, राइट। बट हाँ, जाने से पहले स्टूडेंट हमारा न्यू बैच स्टार्ट हो रहा है कल से, राइट, ट्वेंटी सेकेंड नवंबर से हमारा न्यू बैच स्टार्ट होने जा रहा है student for, uh, Punjab civil services. तो रजिस्ट्रेशन करने के लिए आपको लिंक डिस्क्रिप्शन बॉक्स में मिल जाएगा, तो वहाँ पे जाके आप रजिस्ट्रेशन कर सकते हैं। इवन आप abhimanu IAS साइट पे जाके, इवन अगर आपको वहाँ से समझ में नहीं आ रहा तो इवन आप कॉल भी कर सकते हैं। Okay students, so thank you, thank you so much, have a nice day.